YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और देश की पहली विधान प्रणाली वाली हिमाचल विधानसभा का तमगा हासिल करने वाले प्रदेश के राज्य सचिवालय को भी पेपरलेस करने की तैयारी शुरू हो गई है। तो दरअसल जयराम सरकार ने राज्य सचिवालय को पेपरलेस करने के लिए एक प्रोजेक्ट तैयार किया है। करीब 50 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले इस प्रोजेक्ट को पहले वित्त आयोग को भेजा जाएगा। दरअसल जयराम सरकार का ये कहना है कि अगर राज्य सचिवालय को पेपरलेस बनाया गया तो पेड़ पौधों की कटाई कम हो जाएगी, जिससे पर्यावरण को काफी लाभ मिलने वाला है। जानकारी के मुताबिक हिमाचल विधानसभा के पेपरलेस होने से साल में 6000 पेड़ कटने से बचते हैं और इतना ही नहीं, सरकारी खजाने को सालाना 15 करोड़ रुपए का लाभ होता है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि हिमाचल सरकार ने अब पेपरलेस काम करने का फैसला लिया है। इससे जितने भी 6000 तकरीबन हर साल पेड़ कटते हैं वो कटने से बच जाएँगे, उनमें कटौती होगी और ऐसे में जो राजस्व का नुकसान होता है वो भी हिमाचल सरकार को झेलना नहीं पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं अब हिमाचल सरकार इस तैयारी में है कि जितने भी काम होंगे वो पेपरलेस होंगे। आपको बता दें कि अभी हाल ही में हरियाणा में भी ये फैसला लिया गया है कि पेपरलेस काम होगा और इसके बाद अब हिमाचल में ये तस्वीर देखने को मिल सकती है कि सभी काम जो होंगे वो पेपरलेस होंगे, यानी कि डिजिटल इंडिया का जो है एक सपना दिखाया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, वो साकार होगा हिमाचल में और हरियाणा में तो इसकी शुरुआत हो ही चुकी है। तो कहीं ना कहीं जो पेड़ों का कटाव है उसको रोकने की मुहिम के चलते ही ये काम शुरू किया गया है और इसके लिए प्रोजेक्ट तैयार हो गया है और बस इस प्रोजेक्ट पर अब विचार विमर्श करना बाकी है। तो पेपरलेस सभी काम हो जाएगा, इसके बाद पेड़ों की कटौती कम हो जाएगी और पर्यावरण भी हरा भरा रहेगा और जो कि नुकसान होता है राजस्व को वो भी कहीं ना कहीं बच जाएगा। तो हिमाचल प्रदेश सरकार की ओर से एक फैसला लिया गया है जिसमें पेपरलेस सभी काम होगा और आज के समय में पेपरलेस काम भी बेहद ज्यादा जरूरी है क्योंकि पेपर बनाने के लिए कहीं ना कहीं पेड़ों को काटना पड़ता है, जिससे कि काफी ज्यादा नुकसान होता है। पर्यावरण को तो नुकसान होता ही है, इसके साथ जो राजस्व आय होती है उसमें भी कहीं ना कहीं कटौती होती है।